हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज है सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, चाहो तो इनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है अलग-अलग खबरें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। एंड कुछ खबरें ऐसी होती है जो अपडेट्स ऐसे होते हैं जो कि एक दूसरे के साथ आप इंटरलिंक यहाँ पे कर सकते हो। मतलब कौन सी खबर की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ तो आप लोगों ने यहाँ पे देखा ही होगा कि पिछले दो दिनों से यहाँ पे मैं म्यूचुअल फंड से रिलेटेड जो अपडेट सामने आ रहा है कि कहाँ पे वो पैसा लगा रहे हैं, कौन से कैटेगरी में वो पैसा लगा रहे हैं, इंडेक्स फंड में अगर वो जाते हैं तो कौन से टाइप के इंडेक्स में वो जा रहे हैं, इससे रिलेटेड सारी बातें यहाँ पे मैंने कवर की थी। एंड अभी इसी के पहले, मतलब पहले के पहले का वीडियो, मतलब इसके पहले का जो सेकंड वीडियो था उसकी मैं बात कर रहा हूँ, तो हमें ये पता चला कि small cap and mid cap में म्यूचुअल फंड के पास जो भी पैसा जा रहा है वो फिलहाल तो वहाँ पर हम लोग को Invest होते हुए देखने को मिल रहा है। सो अभी हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, स्टडी पर्पस के लिए मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, मैं मल्टीपल वीडियोस बनाते रहता हूँ अलग-अलग थीम के हिसाब से, तो आप लोगों को स्टडी करने के लिए इजी हो जाता है। तो इस वीडियो का थीम क्या है कि म्यूचुअल फंड्स यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि आईटी के छोटे कंपनीज में पैसे लगाने की बातचीत यहाँ पे हो रही है, फार्मा के छोटे कंपनीज में पैसे लगाने की इनडायरेक्टली बातचीत हो रही है, या फिर अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि ऑटो सेक्टर, उसमें जो छोटी कंपनीज है उनमें वो यहाँ पे निवेश करने की इनडायरेक्टली बातचीत हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। मतलब micro cap, mid cap and small cap पे वो निवेश कर रहे हैं एंड इंडेक्स के हिसाब से वो इन सेक्टर्स के इंडेक्स में यहाँ पे प्रेफरेंस ज़्यादा दे रहे हैं। सो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं कि आईटी, फार्मा, ऑटो, इन तीनों सेक्टर के छोटे कंपनियां, लार्ज कैप की हम लोग बात यहाँ पे नहीं करने वाले, mid cap and small cap ऐसे कौन, कौन सी कंपनीज है जिनको मतलब आप कह सकते हैं कि डिसेंट टाइप की कंपनीज है एंड वो आपको भविष्य में अच्छे रिटर्न्स दे सकती है अगर आप Invest करके होल्ड करते हो तो, वो मैं आपके सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। बट हमेशा की तरह वीडियो के शुरुआत में क्लियर डिस्क्लेमर है, ये सारी चीज़ें एजुकेशनल पर्पस से रिलेटेड है, डायरेक्टली ब्लाइंडली जाके कॉपी मत कर लेना। एंड इनकेस अगर आपको कोई कंपनी पसंद भी आती है प्लीज़ क्वार्टर थ्री के रिजल्ट देख लेना उसके पहले एंड बाद में जाके निवेश कर लेना। ऐसा नहीं कि कल जाके ब्लाइंडली निवेश कर लिया एंड क्वार्टर थ्री के नंबर्स में थोड़ी सी गिरावट आ गई, मतलब समझ रहे हो आपको अच्छा खासा सस्ते दाम में खरीदने का भी मौका ये कंपनियां रिजल्ट के बाद दे भी सकती है। ठीक है, तो आपको मेन कंसेप्ट समझ में आ गया। अभी एक एक सेक्टर को ट्रैक करना है तो सबसे पहले ऑटो सेक्टर देखिए। अभी ऑटो सेक्टर जैसे हम लोग बोलते हैं ना, हमारे दिमाग में क्या घंटी बजनी स्टार्ट हो जाती है कि छोटे साइज़ की कंपनी, छोटे साइज़ की मतलब सिर्फ ऑटो वाली कंपनियाँ। तो दोस्तों ऑटो सेक्टर में देखा गया तो ऑटो एंसिलरी भी आता है, टायर भी आता है, रेड सीड्स वाली कंपनीज भी आ जाती है, मल्टीपल चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो इसीलिए ये भी चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो ऑटो एंसिलरी के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो उनो मिंडा, जिसको हम लोग मिंडा इंडस्ट्री के भी नाम से पहले जानते थे, आप जरूर चाहो तो इस कंपनी को अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। बहुत ही अच्छी कंपनी है, अच्छे खासे रिटर्न्स आप लोगों को ये कंपनी भविष्य में भी जनरेट करके यहाँ पे दे सकती है। बट येस, क्लियर डिस्क्लेमर, ये कंपनी जब मैंने चैनल भी शुरू नहीं किया था उसके पहले से ही मेरे पोर्टफोलियो में दो दो बार मैं बोनस भी एंजॉय यहाँ पे कर चुका हूँ। एंड बीच में मैंने आप लोगों के लिए एक अलग से वीडियो बनाया था, आपको याद है, इससे इससे रिलेटेड जो रिटर्न्स है, आ, मतलब रिलेटिव से रिलेटेड पोर्टफोलियो में यूनो मिंडा कितना रिटर्न दिखा रहा है, ये भी मैंने आप लोगों को दिखाया था। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है क्योंकि वो एक अवेयरनेस वाला पॉइंट था, तो ऊपर आई बटन पे मैं आप लोगों को वीडियो दे देता हूँ, जाकर देख लेना कि उनो मिंडा में पोर्टफोलियो में कितने रिटर्न्स हम लोगों को नजर आ रहे हैं एंड उससे आप लोगों ने क्या सीख लेनी चाहिए एंड कैसे बचना चाहिए, ये भी मैंने सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखाई थी, राइट। तो ये चाहो तो आप लोग चाहो तो कंसिडर कर सकते हो। तो उनो मिंडा इस कंपनी को आप चाहो तो क्या कर सकते हो, कंसिडर कर सकते हो, अच्छी कंपनी है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आ जाते हैं कौन सी, एस जे एस एंटरप्राइज। इस कंपनी को भी अगर आप चाहो तो यहाँ पे स्टडी कर सकते हो, बहुत ही छोटी कंपनी, आप चेक कर लेना, स्मॉल कैप टाइप की कंपनी है। बट हमें यही पता चला है कि म्यूचुअल फंड यहाँ पे खास करके small cap and mid cap को यहाँ पे ट्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए अगेन एक इंपॉर्टेंट बात, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि म्यूचुअल फंड इन कंपनीज में निवेश कर रहे हैं, नहीं, म्यूचुअल फंड्स का जो रुख है वो यहाँ पे छोटे कंपनीज की ओर है एंड जो सेक्टर वाइज है वो मैंने आप लोगों के सामने रखे। जैसे कि ऑटो में बात करें तो आप चाहो तो इस कंपनी को भी क्या कर सकते हो, अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हैं, जिसका नाम है S J S enterprise. So ये चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पे अच्छी तरीके से यहाँ पे जाननी है, समझनी है। देन अगर हम लोग नेक्स्ट थोड़ी सी बड़ी मिड कैप साइज की कंपनी जिसका नाम है अशोक लेलैंड, आप चाहो तो इस कंपनी को भी अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। जैसे मैंने कहा ये भी मिड कैप कैटेगरी में आता है, बट थोड़ा सा सॉलिड टाइप का मिड कैप है, थोड़ा बड़ा मिड कैप है। सो ये तीन कंपनीज ऑटो सेक्टर से रिलेटेड जो छोटी टाइप की बात हो रही है, तो इन तीन कंपनीज को आप चाहो तो यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। अगेन आप लोगों को पता है हम लोग माइक्रो कैप से रिलेटेड यहाँ पे मतलब चीज़ों को कवर नहीं कर सकते, क्योंकि जो म्यूचुअल फंड की जो इन्वेस्टमेंट रहती है वो स्मॉल कैप तक हम लोग को सीमित रहते हुए देखने को मिल जाते है, उसके नीचे वो बहुत ही रेयरली निवेश करते हुए देखने को मिल जाते हैं। हाँ, जब माइक्रो कैप स्मॉल कैप में तब्दील हो जाता है तब वो ज़रूर वहाँ पर हम लोग को बड़े स्तर के ऊपर एंटर करते हुए भी देखने को मिल जाते हैं। सो इन तीन कंपनीज को अशोक लेलैंड, उनो मिंडा एंड उसी के साथ साथ एस जे एस एंटरप्राइज, इन कंपनीज को आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो आईटी सेक्टर के बारे में। सो आईटी सेक्टर में भी यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि म्यूचुअल फंड इंडस्ट्रीज हम लोग को एज ए इंडेक्स बेसिस के हिसाब से वहाँ पर पैसा लगाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड अगर हम लोग इंडिविजुअल बेसिस के हिसाब से बात करें तो mid cap and small cap को वो ट्रैक कर रहे हैं। तो आईटी में कौन से मिड कैप स्मॉल कैप है जो कि अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। ज़्यादा कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ईजी एक्सप्लेनेशन है। पहली कंपनी के पी I T take, बहुत ही शानदार रिटर्न ये ऑलरेडी दे चुका है, पाँच सौ पाँच सौ परसेंट के रिटर्न है पाँच पाँच साल में, even more than that. So ज़रूर आप चाहो तो के पी I T take को अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो, बहुत ही सुंदर कंपनी है। जैसे कभी भी नीचे अगर आ जाता है आप ज़रूर इसको एक्यूमुलेट करने का विचार कर सकते हो, रैंडमली नहीं, स्टडी करके, एक्चुअल में अगर आप स्टडी करोगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी अच्छी कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी इसका भविष्य में बहुत अच्छा खासा योगदान रहने वाला है। सो ज़रूर के पी I T take के पास आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। ये कंपनी खास रडार के ऊपर क्यों है? क्योंकि ये ऐसी IT company है जो कि पूरा बाजार नीचे है, बट ये स्टिल हम लोग को टॉप लेवल पे देखने को मिल रहा है। अगर मैं एक साल का डेटा अगर ओपन कर दूँ ना, लाल निशानी देखने को मिलेगा, बट कितना है, हार्डली डेढ़ परसेंट की गिरावट। जहाँ पे बाकी अगर आप IT companies देखोगे दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट इतनी ज़ोरदार गिरते हुए देखने को मिल रही है। तो ये छोटी कंपनी मिड कैप साइज़ की ये कंपनी है, ज़रूर आप चाहो तो इसको यहाँ पे फोकस में रख सकते हो। तो ये थी K P I T tech. Next अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, उसका नाम है happiest mind technologies. Yes, happiest mind tech की भी अगर हम लोग बात करें तो इसको भी आप लोगों ने बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना, बहुत ही शानदार है। बहुत बार मैं इससे रिलेटेड वीडियोज़ भी बना चुका हूँ एंड कंपनी में वैसा दम भी है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप विचार करना चाहते हो तो हैप्पीएस्ट माइंड भी जरूर रडार के ऊपर रख लेना। आप चेक कर सकते हो मार्केट कैप लगभग बारह से साढ़े बारह हज़ार करोड़ का ही मार्केट कैप है। एंड यहाँ पे अगर आप चेक करोगे एक साल का डेटा तो थर्टी फोर परसेंट डाउन है। सो इसका अर्थ ये नहीं कि हैप्पीएस्ट माइंड खराब हो गया एंड के पी I T बहुत अच्छा है करके। हर एक स्टॉक का अपना अपना टाइम आता है दोस्तों। तो हैप्पीएस्ट माइंड भी कोई खराब कंपनी नहीं, जिन्होंने अभी अभी शुरुआत की उनके लिए दिक्कत वाली बात है। जो पुराने शेयर होल्डर है आज भी अगर उन्होंने होल्ड करके रखा है तो उनको डेढ़ सौ परसेंट के रफली रिटर्न्स मिल रहे हैं, राइट। मतलब ये पावर होती है कि अगर आप लंबी अवधि में निवेश करते हो एंड जब स्टॉक भागता है तो आपके पास चॉइस होती है, स्टॉक नीचे जा रहा है ना, क्या आप आज भी होल्ड करना चाहते हो या फिर एग्जिट लेना चाहते हो प्रॉफिट के साथ, राइट। हाँ, बट जिन्होंने अभी अभी निवेश किया है ये तेज़ी देखकर उनके लिए दिक्कत रहेगी क्योंकि उनके बाइंग प्राइस के नीचे स्टॉक देखने को मिल रहा है। बट मैं उनको अगेन कहना चाहूँगा ये कोई कंपनी खराब कंपनी नहीं है, बहुत ही शानदार कंपनी है। अशोक सूता जी आप सभी लोगों को पता है वेल एक्सपीरियंस मैनेजमेंट है, उनके अंडर ही ये कंपनी हम लोग को ग्रो होते हुए देखने को मिल रही है। सो हैप्पीएस्ट माइंड टेक को भी आप लोग बिल्कुल भी यहाँ पे इग्नोर मत कर लेना, डेफिनेटली अच्छी कंपनी है, चाहो तो इसको भी अपने रडार के ऊपर सेट करके रख सकते हैं। सिमिलर वे क्वार्टर थ्री के नंबर्स होने के बाद आप चाहो तो यहाँ पे पोजीशन बनानी है नहीं बनानी, इसके बारे में विचार कर सकते हो। ये दो कंपनियां तो ये सॉलिड, इसका अर्थ ये नहीं कि बाकी IT companies के मैंने नाम नहीं लिए, मिड कैप या फिर स्मॉल कैप से रिलेटेड वो खराब हो गए करके, बिल्कुल भी नहीं। बट ये थोड़े से मतलब बोलते हैं ना, इनका नाम थोड़ा बड़ा नाम है, तो ये एक हम लोग का एडवांटेज जरूर देखने को मिल जाता है। तो ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो फार्मा इंडस्ट्री, अगर हम लोग बात करें तो म्यूचुअल फंड भी यहाँ पे क्या करें, इंडेक्स लेवल पे आईटी में निवेश कर रहे हैं, ऑटो में निवेश कर रहे हैं एंड फार्मा में भी निवेश कर रहे हैं। एंड अगर इंडिविजुअल बेसिस की बात करें तो जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया मिड कैप स्मॉल कैप में उनका इन्वेस्टमेंट यहाँ पे चालू है। तो चलिए देख लेते हैं कि फार्मा के हिसाब से कौन से ऐसे छोटी कंपनीज है जिनको आप चाहो तो कंसिडर कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे मैं शुरुआत करूंगा दोस्तों, ये बहुत ही धाकड़, ये तो सेवन हंड्रेड रुपये के आसपास मैंने वीडियो बनाया था, वो कंपनी आज आप देख सकते हो कहाँ पे चले गए, वन नाइन टू जीरो। ये कंपनी का नाम है जेबी केमिकल एंड फार्मास्यूटिकल्स, बहुत ही शानदार कंपनी है। अगर आपको पुराना वीडियो देखना है, अभी बहुत पुराना टाइम का वीडियो है, अगर मुझे मिला तो मैं लिंक ऊपर ज़रूर इस वीडियो का आई बटन पे दे दूंगा, जाकर चेक कर लेना। तभी मैंने आपको बताया था कि एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस ये दे सकता है, बहुत ही रेप्यूटेड नाम है। ऐसे बहुत सारे मेडिसिन है जिसमें ये कंपनी लीड करते हुए देखने को मिल जाती है। पाँच पाँच साल का अगर आप डेटा देखोगे चार सौ साढ़े चार सौ परसेंट की तेज़ी आप लोगों को इजीली देखने को मिले। तेज़ी के चक्कर में नहीं जाना है, कंपनी रिस्की है, मिड कैप साइज की कंपनी है, बट येस कंपनी का ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा है, तो जेबी फार्मा को आप जरूर कंसिडर कर सकते हो। एंड अगर आप म्यूचुअल फंड की भी शेयर होल्डिंग अगर आप इसमें देखोगे तो 2019 में कितना था, लगभग 14% था, जो कि बढ़कर बढ़कर अभी आप देख सकते हैं सितंबर तक 18%, साढ़े अठारह परसेंट तक यहाँ पे आ चुका है। अगेन कहना चाहूँगा ये कोई ट्रिगर पॉइंट नहीं होना चाहिए बाइंग के हिसाब से कि म्यूचुअल फंड खरीद रहा है मैं भी खरीद लूँगा। म्यूचुअल फंड को क्या है, कल से बेचना भी शुरू कर दें, आपको जेन्युइनली वो कंपनी अच्छी लगनी चाहिए। सो इसलिए मैंने वो 700 वाला वीडियो का लिंक ट्राई करता हूँ, मिल गया तो ऊपर आई बटन पे देता हूँ, उस वीडियो को देख लेना। वहाँ पे मैंने बैलेंस शीट पीएनएल सब कुछ कवर किया था, बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट वाली भी ये कंपनी है, तो ज़रूर यहाँ पे आप इसको फोकस में रख सकते हो। देन अगर आपको फार्मा से रिलेटेड और छोटे कंपनीज कुछ चाहिए तो वो भी मैं बताना चाहूँगा, जैसे कि अबॉट इंडिया। अभी बहुत सारे लोग बोलेंगे सर क्या मजाक करो, इसको छोटिया बोलते हैं। देखिए प्राइस के हिसाब से आप कंपनी को जज नहीं कर सकते बड़ा या छोटा है, कंपनी के मार्केट साइज के हिसाब से हम लोग डिटरमाइन करते हैं, तो कंपनी एक बड़ी मतलब, अ, मिड साइज की मिड कैप लेवल की कंपनी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। 47,000 करोड़ का मार्केट कैप है। बट अबाउट इंडिया इसके चलते ये बात नहीं कि इसको इग्नोर करो करके, ये भी एक अच्छी कंपनी है। 5 साल में इसका भी डेटा देखिए 300%। अगर आप मेरे चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हो तो मैंने बहुत समय पहले ये तब कितना 16,000 पे चल रहा था, तभी बताया था कि अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर विचार कर लेना। कंपनी बुरी नहीं है, अच्छी है। बहुत समय के बाद हम लोग को ये भागते हुए देखने को मिली, लगभग बीच में एक साल तो हम लोग को लि-, मतलब लिटरली जीरो रिटर्न्स इस कंपनी ने दिए थे। बट अबॉट भी एक बहुत अच्छी कंपनी, इग्नोर मत करना, स्टडी चाहो तो इतना तो हम लोग कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर आपको और भी mid cap small cap companies जाननी है फार्मा की, तो अगर आप चाहो तो फाइजर को कंसिडर कर सकते हो, चाहो तो पी जी एच एल को कंसिडर कर सकते हो। ये दोनों कंपनियां का नाम बहुत बड़ा है, डूबने के चांसेस ना के बराबर है। देन आप चाहो तो डॉक्टर लाल पाथ लैब को चाहो तो कंसिडर कर सकते हो, या फिर आई ओ एल सी पी, ये तो मतलब बहुत ही छोटी हो चुकी है, स्मॉल कैप कंपनी है। एंड, uh, यहाँ पे ब्लाइंडली नहीं जाना है आपने, क्योंकि इसमें जो चार्ट पैटर्न है वो तूफानी रहता है। बट अगर आप चाहो इंटरेस्टेड हो तो इन सारे कंपनीज को भी क्या कर सकते हो, फार्मा इंडस्ट्री के चलते अपने रडार के ऊपर रख सकते हो, इनको स्टडी कर सकते हो। सो, आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट अपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।